अस्सलाम वालेकुम friends, welcome my YouTube channel. तो आज हम बनाएंगे बहुत ही जल्दी बनने वाली टी स्नैक्स matar kachori. ये बनाने में जितना ही इजी है, खाने में उतना ही टेस्टी। आप चाहो तो इसे शाम के चाय के साथ या फिर अगर आपके यहाँ कोई गेस्ट आ रहा है तो आप उसे भी बना के सर्व कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक पैन को गर्म कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे एक कप फ्रोजन मटर। अच्छा, मैं गर्मियों के टाइम पे बना रही हूँ तो मैंने यहाँ पे फ्रोजन मटर यूज किया है। अगर आप ठंडियों के मौसम में बनाओ तो जो आप बाजार से मटर लेके आ रहे हो तो उसे आप चार से पाँच मिनट बॉयल कर लो। फ्रोजन मटर में आप बना रहे हो तो उसे बॉयल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। साथ ही हम इसमें डालेंगे पाँच से छः लहसुन की कली, चार से पाँच हरी मिर्च, आधा चम्मच जीरा और यहाँ पे हम डालेंगे थोड़ा सा स्वाद के अनुसार अपने नमक। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इसे हम चार से पाँच मिनट बिल्कुल हाई फ्लेम पे हम इसे कुक करेंगे। चार से पाँच मिनट ही लगेगा, इससे ज़्यादा आपको टाइम नहीं लगेगा। आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा मटर बहुत अच्छे से कुक हो चुका है। मैं यहाँ पे आपको हाथ से भी दिखा सकती हूँ। ओ गर्म है। तो चलिए नेक्स्ट ट्राई। आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा मटर बहुत अच्छे से कुक हो गया है। अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम थोड़ा देर ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसे एक मिक्सी ग्राइंडर जार में ट्रांसफर कर लेंगे और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पे हमारी कचौड़ी का फिलिंग रेडी है। तो चलिए अब हम कचौड़ी का आटा लगा लेते हैं, जिसके लिए यहाँ मैंने लिए थे डेढ़ कप मैदा, साथ ही मैंने डाले थोड़े से जवाइन और थोड़ा सा मंगरेला और साथ ही इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। अब इसे हम डालेंगे दो बड़े चम्मच ऑयल। अब इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। दो से तीन मिनट अच्छे से हम हाथों से मसल के इसे हम मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो जब आपका ऐसे आटा ऐसे बाइंड होने लग जाए हाथों से तो आप समझ लें कि आपका आटा रेडी है। अब इसमें हम हल्का हल्का पानी डाल के इसे हम गूँथ लेंगे। यहाँ पे हमें इसका बहुत ही सॉफ्ट डो लगाना है। आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो डो है वो रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे हम हल्का सा ऑयल लगा के और इसे हम दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। दस मिनट के बाद हम इसकी छोटी छोटी लोई बनाएंगे और इसके अंदर हमने जो मटर की फिलिंग रेडी की है वो इसके अंदर हम फिल करेंगे और इसकी हम कचौड़ी बना के रेडी कर लेंगे। अच्छा, डेढ़ कप में मैंने आठ से नौ कचौड़ी बना के रेडी की थी। अगर आपके यहाँ ज़्यादा फैमिली हो तो आप जो क्वांटिटी है आप बढ़ा सकते हो। आप डेढ़ कप की जगह दो कप या ढाई कप भी ले सकते हो। आपको ऐसे फिल करना है इसके अंदर, कचौड़ी के अंदर, और इसको अच्छे से बंद करके आप देख सकते हो ऐसे शेप दे देना है। आप चाहो तो इसे बेल भी सकते हो, मैंने बेला नहीं है, मैंने ऐसे ही इसका शेप बनाया। यहाँ पे मैंने ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया। यहाँ पे मेरे कचौड़ी भी रेडी है। अब एक एक करके हम कचौड़ी को ऑयल में डालेंगे और बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हम फ्राई कर लेंगे। यहाँ कचौड़ी फ्राई होने में सिर्फ चार से पाँच मिनट ही लगे थे। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा और फैमिली फ्रेंड्स ग्रुप में ज़रूर भेजिएगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।